Hello friends, welcome to my channel friends. Friends, आज मैं आपको ये सुंदर सा आसान सा design लेके आई हूँ। ये design मैं आपको सिखाऊंगी। फ्रेंड्स, इस design को आप किसी भी gents sweater, lady sweater, baby sweater, frock, muffler किसी में भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। ये design हर कलर में अच्छा बन के ही आएगा। देखो ये design, देखो कितना अच्छा लग रहा है देखने में। ये इसकी राइट साइड है और ये इसकी design की रॉन्ग साइड से है। रॉन्ग साइड से फ्रेंड्स जो हमारे उल्टे फंदे हैं वो हमने सीधे करके बनाए हुए हैं और ये इसकी राइट साइड है। फ्रेंड्स, ये दो फंदों का design है और दो फंदे बीच में उल्टे हैं, दो फंदे बीच में उल्टे और दो फंदों का design है। और ये design जो है हमारी सीधी सिलाई से शुरू होगा। फ्रेंड्स, ये मैंने छोटा सा बॉर्डर बना के रखा हुआ है। अब पहला फंदा ले लिया हमने आराम से, जैसे आप, आपकी जैसे मर्जी है वैसे लो। धागा अंदर करके एक फंदा उल्टा, दो फंदे उल्टे, ठीक है। अब धागा अंदर की तरफ ही रखना है। फिर एक फंदा ये और एक ये, दो आपस ये धागा, इसकी हमने जाली बनानी है। तो दो फंदों का एक फंदा हमने कर दिया, फिर दो फंदों का यहाँ एक किया तो ये एक ये बढ़ गया, ठीक है। फिर धागा अंदर किया, एक फंदा उल्टा, दो फंदे उल्टे, फिर धागा अंदर की तरफ ही रखना है और ये फंदा और ये दो फंदे हमने, इन दो फंदों को हमने ऐसे जाली डालते हुए एक बनाना है। जाली हम इसलिए डाल रहे हैं क्योंकि हम फंदा बढ़ा रहे हैं, ये जाली नहीं डाल रहे हैं, हम फंदा बढ़ा रहे हैं और जाली भी डल रही है, ठीक है, क्योंकि यहाँ हमने दो फंदों का एक फंदा कर रखा है, ठीक है। धागा अंदर की तरफ किया, एक फंदा उल्टा, दो फंदे उल्टे। अब धागा अंदर की तरफ ही रखना है। ये देखो दो फंदे हमने ऐसे बनाने हैं और ऐसे एक हमने जाली डाल दी और एक दो फंदों का एक किया तो हमारे ये फिर दो फंदे बन गए। फिर धागा अंदर किया, एक फंदा उल्टा, दो फंदे उल्टे। अब धागा फिर अंदर की तरफ ही छोड़ना है और ऐसे ये एक फंदा ये बन गया जाली वाला और एक ये दो फंदे हमारे बन गए। फिर दोनों फंदे ये छोड़ देना है। फिर एक फंदा उल्टा, दो फंदे उल्टे और ये हमारा लास्ट वाला फंदा आप जैसे मर्जी लो, ठीक है। हमारी ये पहली सिलाई design की हो गई, ठीक है। अब रॉन्ग साइड से दूसरी सिलाई, पहला फंदा हमने ऐसे आराम से ले लिया। अब जो हमने उल्टे फंदे लिए हैं राइट साइड से, दो फंदे जो हमारे उल्टे हैं उनको हम रॉन्ग साइड से सीधा करके बनाना है। एक फंदा सीधा, दो फंदे से, क्योंकि यहाँ रॉन्ग साइड से दो फंदे उल्टे थे तो दो फंदे हमने सीधे बना लिए, ठीक है। अब धागा अंदर किया, एक फंदा उल्टा, दो फंदे उल्टे, फिर धागा बाहर किया, एक फंदा सीधा, दो फंदे सीधे, धागा अंदर करके फिर एक फंदा उल्टा, दो फंदे उल्टे। ये फ्रेंड्स दो फंदे जो यहाँ हमने उल्टे करके ले रखे हैं राइट साइड से, ये हमने यहाँ सीधे करके बनाने हैं रॉन्ग साइड से। और जो हमारे ये design के दो फंदे हैं ये रॉन्ग साइड से उल्टे करके आप बनाने हैं, ठीक है। एक, दो, धागा बाहर किया, एक फंदा, दो फंदे, धागा अंदर किया, एक फंदा और दो, ये design के धागा बाहर करके एक फंदा, दो फंदे और ये हमारा लास्ट वाला फंदा, ठीक है। ये हमारी दो सिलाइयाँ हो गई, ये पीछे से ऐसे दिखता है ये। अब हमारी तीसरी सिलाई, तीसरी सिलाई में फ्रेंड्स आपने पहला फंदा तो आपने जैसे मर्जी लेना है वैसे ले लो, फिर एक फंदा उल्टा, दो फंदे उल्टे, ठीक है। पहले हमने ये यहाँ से ऐसे उल्टा करके लिया था, अब हम धागा बाहर की तरफ कर देंगे यहाँ तीसरी सिलाई में, फिर हम इसको यहाँ से इनको ऐसे करके बनाएंगे, ऐसे नहीं बनाएंगे, इसको हम ऐसे करके बनाएंगे, ठीक है। ये ऐसे करके, ठीक है। ये दो फंदों का एक फंदा बना दिया। अब एक फंदा कम हो गया इसलिए हम यहाँ जाली डालेंगे, तो हम ये धागा बाहर की तरफ रखते हुए ये फंदा ऐसे उल्टा बना देंगे, क्योंकि अगले दो फंदे उल्टे हैं तो यहाँ एक फंदा हमने उल्टा बना दिया। ये देखो खुद जाली पड़ गई, ठीक है। एक फंदा हो गया उल्टा, दूसरा फंदा उल्टा हो गया, ठीक है। अब धागा बाहर की तरफ कर लिए। अब ये यहाँ से ऐसे करके, ऐसे नहीं बनाना है सीधे, इसको इस तरह बनाना है, ठीक है। थोड़ा design में, नहीं तो आप इस तरह बनाएंगे तो design में फर्क आएगा, ठीक है। इस तरह बनाना है तो बहुत अच्छा design बन के आता है इस तरह। ये देखो, ये ऐसे फिर छोड़ दिया, ठीक है। अब हमने यहाँ दो फंदों का एक फंदा तो कर दिया, पर यहाँ एक ही फंदा बना, इसलिए हमने ये दो फंदे उल्टे हैं तो ये धागा बाहर की तरफ रखते हुए हमने ये ऐसे बनाना है। फिर ये खुद एक फंदा बढ़ जाएगा, ठीक है। ये जाली पड़ गई, इससे एक फंदा बढ़ गया। फिर ये दूसरा फंदा उल्टा, ठीक है, धागा बाहर किया। फिर देखो इसको, ये दो फंदे हैं, इसको मैंने पहले बताया यहाँ से ऐसे नहीं बनाना, इसको इसको इस तरह राइट साइड की तरफ बनाना है, पर इस तरह बनाना है इसको, ठीक है। ये ऐसे, अब ये दो फंदे उल्टे आए तो ये धागा बाहर ही रखते हुए इसको ऐसे अंदर अंदर करके बनाएंगे ऐसे, तो फिर सिंपल से बन जाएंगे दो फंदे और एक का एक ही फंदा रहेगा, जाली नहीं डलेगी। इसलिए हमने धागा बाहर की तरफ ही रखना, राइट साइड की तरफ, और इस तरह बनाना है इसको, ताकि एक जाली भी पड़ जाए और उल्टा घर जो है वो भी बन जाए। ये दो फंदे हो गए सीधे, ठीक है। धागा बाहर, ये देखो ये इस तरह, ये ये design इस तरह बना। अब फिर धागा बाहर रखते हुए ये आगे दो फंदे उल्टे हैं, तो ये देखो उल्टा, ये दूसरा उल्टा और ये हमारा लास्ट वाला फंदा, ठीक है। ये देखो अब हमारी फोर्थ रो, फोर्थ रो में पहला फंदा आराम से आपने जैसे भी लो, आपकी अपनी इच्छा है। फिर जो रो उल्टी सा, सीधी साइड से जो दो फंदे उल्टे लिए हैं उनको हम ये सीधा करके बना लेंगे। धागा अंदर किया, फिर दो design वाले फंदे जो हैं हम इनको इस तरह ऐसे बना लेंगे। ये देखो, फिर धागा बाहर किया, एक फंदा सीधा, दो फंदे सीधे। अब धागा अंदर किया, एक फंदा उल्टा और दो फंदे उल्टे। धागा बाहर करते हुए एक फंदा सीधा, दूसरा फंदा सीधा, धागा अंदर किया, एक फंदा उल्टा, दूसरा फंदा उल्टा। ये दो फंदे जो हम उल्टे बना रहे हैं ये design के दो फंदे हैं, ठीक है। ये जो सीधे फंदे बना रहे हैं ये हमने राइट साइड से उल्टे करके बनाए हैं दो फंदे, उनको हम रॉन्ग साइड से सीधा करके बना रहे हैं, ठीक है। ये एक फंदा उल्टा, दूसरा फंदा उल्टा, धागा बाहर किया, एक फंदा सीधा, दूसरा फंदा सीधा और ये लास्ट वाला फंदा हमने सीधा ले लिया। आप अपनी मर्जी से जैसे भी लेना चाहें वैसे। ये देखो ये हमारा design इस तरह बनेगा। ये देखो हमारा design दिख रहा है ना आपको, ये इस तरह बनता है ये design. चलो मैं आपको दोबारा एक डब्बी और बना के बताती हूँ, ठीक है। नए नए सीखने वालों को थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है कि हम अब कैसे स्टार्ट करें, तो हम मैं बताती हूँ। एक फंदा उल्टा, दूसरा फंदा उल्टा। ये हमारा design जो है ये बन के तैयार हो चुका है। चार सिलाइयों का design है, ये बन गया हमारा। पर फिर मैं अगला जो दोबारा जो इसको design को स्टार्ट करूंगी तो ये बताऊंगी कि कैसे स्टार्ट करना है, ठीक है। ये दो फंदे हमने उल्टे ले लिए, तो धागा हम इस तरफ रखेंगे। अब हम इसको यहाँ से ऐसे फंदा करके ये इसको इस तरह से, इस तरह से ऐसे ये लेंगे, ठीक है। अब हम इस तरह से, इस तरफ से दो फंदों का एक फंदा करेंगे, ठीक है। अब धागा अंदर किया, एक फंदा उल्टा, दो फंदे उल्टे। अब धागा अंदर ही रखना है और ये दो फंदे जो हैं, अब इस फंदे को हमने ऐसे सीधा कर लेना, थोड़ा टेढ़ा हो रहा है ना फंदा, तो ये देखो इस तरह सीधा करके ये दो फंदों का एक कर दिया। ये जाली भी डल गई और दो फंदों का एक हो गया। ये एक फंदा उल्टा, दूसरा फंदा उल्टा, ठीक है। ये ये दो फंदे ऐसे बना लिए और ये दो फंदों का हमने एक कर दिया, ठीक है। अब धागा अंदर किया, एक फंदा उल्टा, दूसरा फंदा उल्टा। अब ये देखो ये दो फंदे हमने फिर एक कर दिए, ठीक है। अब धागा अंदर किया, एक फंदा उल्टा, दूसरा फंदा उल्टा और ये हमारा तीसरा, ठीक है, लास्ट वाला फंदा। अब हमारी रॉन्ग साइड, रॉन्ग साइड से फ्रेंड्स आपने उसी तरह पहला फंदा आराम से ले लिया, जो दो फंदे उल्टे थे उनको यहाँ सीधा करके बनाना है और जो दो फंदे design किए थे उनको उल्टा करके बनाना है। ये हमारी छठी सिलाई है, ठीक है। ये देखो ये हमारी छठी सिलाई स्टार्ट है, ठीक है। ये, ये, ये देखो, ये दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, ये दो फंदे सीधे, एक फंदा ये लास्ट वाला उल्टा, ठीक है। अब सातवीं सिलाई, ये देखो पहला फंदा आराम से जैसे भी ले लिया, एक फंदा उल्टा, दूसरा फंदा उल्टा। अब धागा बाहर की तरफ करना है और इन दोनों फंदों को एक करना है, ठीक है। एक कर दिया। अब इस तरफ जाली डालनी है तो हमने धागा यहीं बाहर रखना है और इस फ-, उल्टे फंदे को ऐसे बनाना है ताकि एक जाली भी पड़ जाए और फंदा भी बन गया, ठीक है। अब धागा बाहर करना है। पहले हमने जाली यहाँ डाली, अब जाली हमारी यहाँ दूसरी तरफ डलेगी, तो हमने ये पहले इन दो फंदों को एक कर दिया। अब ये उल्टा फंदा बनाना तो धागा बाहर की तरफ होगा तो ये जाली भी पड़ जाएगी और ये फंदा भी बन जाएगा। अब धागा बाहर, ये देखो दो फंदों का एक, ये देखो एक, दो फंदे हो गए, ठीक है। ये धागा बाहर किया, ये देखो ये देखो इस तरह, ये अब इसकी आठवीं सिलाई की उल्टी तरफ से रॉन्ग साइड से आठवीं सिलाई, दो फंदे हमने सीधे ले लिए, दो फंदे हमने उल्टे बना दिए, दो फंदे हमने सीधे बनाए और दो फंदे हमने उल्टे बना दिए, दो फंदे सीधे और ये एक, दो फंदे हमारे उल्टे, एक, दो फंदे सीधे, एक और दो फंदे उल्टे, एक, दो फंदे सीधे और ये हमारा लास्ट वाला फंदा, इसको सीधा उल्टा अपनी मर्जी से जैसा भी लेना चाहें वैसे आप ले सकते हैं। ये देखो फ्रेंड्स, ये देखो डिजाइन दिख रहा है ना आपको, ये देखो ये इसी तरह ऐसे ऐसे डिजाइन है, ये ऐसे ऐसे टेढ़ा टेढ़ा सा डिजाइन है बनके। ये देखो फ्रेंड्स, ये ऐसे आएगा, ऐसे इस तरह डिजाइन बनेगा। अब इस, इस तरफ से बनाएंगे जाली, फिर एक बार इस तरफ से जाली बनाएंगे, दूसरी तरफ इस तरफ से जाली बनाएंगे, फिर हमारा डिजाइन बनके पूरा हो जाए, हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, ये चार सिलाइयों का डिजाइन है। मैंने आठ सिलाइयाँ दी है क्योंकि ये दूसरी डब्बी डाल के भी बताई है कि कैसे दूसरी डब्बी हम स्टार्ट करें। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप अपने सवाल और सुझाव कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। वीडियो अच्छा लगने पर फ्रेंड्स लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। धन्यवाद। Bye bye.